धन्यवाद नेकदुन भाट विश्णू भारत के एकी करण में अतुल ने योगदान देने वाले सरदार पतेल जी के आदर्श मूल्यों को अपने प्रखर विचारों से अभिव्यक्त करने के लिए आ रहे हैं इस कारिक्रम के आखरी प्रतिभागी उत्तर प्रदेश से जा मिश्रा भारत भूमी को नमन करती हूँ सफा में उपस्ते सभी विश्ष जन विभिन्द प्रांतों से आई हुए युवा साथियो एवं चित्रकूट जन पदुतर प्रदेश से सरदार बल्लब भाई पतेल को नमन करते हुए मैं भान्जा मिस्रा उपस्तित हूँ अपने वक्त भारती एकता के शिल्पी, आधरीक भारत निर्माता, एकीक भारत के जनक, भारत के प्रतम उप्रधान मंत्री, ग्रह मंत्री, भारत रतन सरदार बल्लब भाई पतेल का व्यक्तित तो जब हमारे चित्त में आता है तो उन्हीं के शब्द गुंजाए मान हो जाते हैं कि एक बाधाओं के बावजूद यहां महानात्माओं का निवास रहा है, अंगार हारुन की जिनकी सुनहाक समय रुक जाता है, आदेश इधर का देते हैं, इतिहास उधर जुक जाता है, आते थे जो युग में मिटी का चमतकार बतलाने को, अठोके ने पीठ भूमंडल की न क्योंकि बेटिस हुकूमत में जो भारत सौपा था, वह इस अवस्था में नहीं था, जो अपने नागरिकों की सुरक्षा में समर्थ हो पाता, जो अपनी स्वाधीनता को इस्थाई रख पाता, जो बिश्व के सम्मुक कभी आत्म निरभर भारत के रूप में उभर पाता, किन तो न भूतो न भविश्यती, जब गोरों ने घायल करके भारत का भू गोल दिया, तो वीर प्रशूता वश्था ने फिर लौह पुरुसन मोल दिया, खंड खंड को जोड कर जिसने अखंड राष्ट का किया सजन, जूनागण में जन्मशंग्रह कसमीर में किया सुला, सबक सिखा करके निजाम को हैदराबाद में किया समर, ऐसे युगसिल पीबल आपको करते हैं सौवार नमन, हम वास्तों में मुंडे मुंडे मतिर भिन्ना सुंडे सुंडे सरस्वती वाले राष्ट में किसी को अपनी संप्रफुता त्यागने के लिए सहमती प्राप्त कर लेना, विवश कर लेना, अपने आप में एक विशिश उपलब्धी है, हम उन्हें भारत का विश्मार का कहते हैं, किन्तों सही यर्थों में वो विश्मार कसे बढ़ कर थे, उस समय लंदन टाइमस ने लिखा कि विश्मार की की उपलब्धियां पटेल के सामने महत्तुही अपने थे कि भारत एक ऐसा उत्वादक राष्ट बने, जहां कोई अन्न के लिए आंसू बहाता भूंखाना रहे, इसलिए उन्होंने इस दिसा में ऐसे कई गार किये, जो आज भारत के लिए नीव का पत्थर साबित हो रहे हैं, उन्होंने भारती नागरिक सेवा का भारत की करन करके उसे भारती प्रशासनिक सेवा में तबदील किया, उसे राजभक्ति से देशभक्ति की और उन्मुक किया, चाहे वह किसानों की हित में लड़ा गया खेडा का सत्या ग्रह हो, मानवा धिकारों के रिए रोलट का विद्रो, असा योगा अंदोलन के अग्रिम पं कर दिया कि मायने नहीं रखता कि राष्ट ने आपको क्या दिया है, महत्तुपूर्ण यह है कि आपने राष्ट के लिए क्या किया है, वो कहते हैं सत्ताथीसों की सत्ता तो मृत्ति के साथ खत्म हो जाती है, किन्तों देश भक्तों की सत्ता मृत्ति के बाद भी काइम रहत धन से, वाडी से, विचार से, कर्म से, ब्योहार से, कला से, विज्ञान से, धर्म से, अध्यात्म से, हर इस तर पर हर संभव प्रयास करें, ताकि देश एक बिक्सित राष्ट बने। धन्यवाद, धन्यवाद भानुजा मिश्रा, इसी के साथ कारिक्रम को विरामति